हेलो दोस्तों आज हम चैप्टर 5 डिसकस करेंगे थेओरीज आफ सोशल साइकलोजी और होप यू अब डूइंग वेल तो 5.2 कॉगनेटिव डिसोनेंस थेओरी ये डिसकस करेंगे इसे में लिए होता क्या क्या होता है वेक्टी के साथ यह कैसा बिहेव होता है ठेकन तो में होता इसमें यह है कि जैसा हम सोच रहे मतलब होते हैं वैसा बिहेव नहीं कर पाते हैं वैसा बिहेव नहीं करते हैं जैसे हम सोचते हैं कि सिगरेट जो है ना सिहत के लिए हानिकारक है लेकिन फिर भी हम पीते हैं उसको ठीक है तो बिहेवियर हमारा वैसा नहीं है लेकिन स जादा पढ़ने की जुरुत नहीं है इसमें वैसे तो ठीक है ना तो कोगनेटिव डिसोनेंस ठीवरी इसी हो कहते हैं और कह रहा कि इन आवर एवरी डे लाइफ देरा नंबर को ऑकिसन वेर मतलब बहुत सारी ऐसी घटनाएं होती है हमारे रोज मर्रक के जिन्दगी में इसमें क्या होता है कि हमारे बिहेवियर एटिट्यूड और जो बिलीफ है ठीक है ना हम जो दिखाते हैं वो अलग होता है और जो हम अध जो को पेना सहिए हानी का राया लेकिं फिर भी हम ने पी ली ठीक है तो हमें क्या होगा कि बाद में हम यह गिल्ट महसूस करते हैं क्यों किया हमनए ऐसा ठीक है तो यहाँ पे यह zucchनार है कि हम इससे कैसे हुट चुटकारा पाएं थीक है तो चुटकारा पाने के मतलब 3-4 तरीके हैं ठीक है यहां पर खारा है तो को तो तेन तरीके दे रखें कि चेंजर बिलीफ या तो अपने जो बिलीफ ऐ आपके उसमें चेंज कर दो ठीक है जो माननेता हैं आपके उसको चैंज कर कि वह सिगरेट पीने से अगर नुकसान होता है ठीक है तो बहुत सारे लोग पी रहे हैं ठीक है और बहुत सारे लोग पी रहे हैं और जरूरी नहीं कि सब को ऐसा होगा इस टैप से कर दो बिहेवियर चेंज कर तो अब मान लोग कि आपर्सन हूँ स्वोक इवन आफ्टर नौविंग डैट इस्वोई केंड कॉस कैंसर में इवंचली स्टॉप स्मोकिंग एंड दस रिड्यूस्ट डिस्कॉर डिसोनेंस तो अगर कोई बंदा अगर मतलब जानता है यह सोचता है कि पीने से कैंसर होता है लेकिन फिर भी वो पी रहा है तो उसको बिहेवर चेंज करने लिए क्या करना पड़ेगा उसको रोक देना पड़ेगा तो रोक देगा तो बिहेवर चेंज हो जाएगा ठीक है एक और एक्जामपल लेते हैं कि अगर सुगर है जो हमारे सेहत के लिए हानी का रख है exercise क्या है कि हमारे लिए benefit है बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द है तो हम क्या करेंगे कि immediately behavior change कैसे करेंगे हम सुगर को बंद करेंगे और exercise चालू कर देंगे behavior change हो गया तो पहला क्या है कि belief उसके बाद behavior ठीक है उसके बाद change in perception of behavior we can resolve the dissonance with the help of an even more complex mode by changing the way we perceive our action तो उस तरीके को change कर दो जैसी मतलब आप perceive करते हो किसी भी चीज़ को ठीक है उस तरीके को ही change कर दो और अगर उस तरीके को आप change कर दो तो क्या होगा automatically आपका ये जो behavior ये खतम हो जायागा ये dissonance है जो ये खतम हो जायागा तो यह वह यह सोचने लगता है कि भाई मैं जो cigarette smoke करता हूँ मैं पीता हूँ जो cigarette वो क्यों पीता हूँ मैं इसलिए पीता हूँ कि जो अपने जो हमारे मतलब मेरे जो stress है उसको कम कर सको ठीक है तो daily life को जो मेरे stress है उसको कम करने के लिए पीता हूँ अब उसके बाद या तो मैं दोस्तों के साथ ही क्योवल पीता हूँ ठीक है और people start thinking about their action in different manner अलग अलग मैनर में वो अपने action को define करने लगता है सोचने लगता है ठीक है जिसके कारण क्या हो कि उसका disonance खतम हो जाए और context so that it no longer appear मतलब जो भी है उसका disonance बस उसको क्या करना है disonance खतम करना है कैसे भी कर सकते हैं तीनों तरीके में से कोई साथी तरीका अपना सकता है ठीक है तो हमने discuss किया कि belief ठीक है उसके बाद behavior and then उसके बाद perception of behavior तो तीनों में से कोई साथी तरीका यूज करके वो अपना disonance खतम कर सकता है और disonance क्या होता है जैसा हमने बताया कि जो हम सोचते हैं वैसा हम behave नहीं करते हैं और इसके कारण क्या होता है कि हमें guilt होता है हमें अफसोस होता है तो इस चीज से बचने के लिए इस अफसोस को खतम करने के लिए हम ये तीन तरीका अपना सकते हैं और अपना disonance खतम कर सकते हैं ठीक है बस यही ता इसमे